नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुरु के राशि परिवर्तन के बारे में। 30 जून 2020 ये वो दिन है जिसका लंबे समय से इंतजार हो रहा था कि कब गुरु अपनी राशि में प्रवेश करेंगे और हमें इस महामारी से, इस समस्या से निजात मिलेगी, इस समस्या से हमें मुक्ति मिलेगी। क्या ये मुक्ति का दिन है या फिर कितने सारे सवाल खड़े होते हैं, क्योंकि यहां पर ज्योतिष में दो राय चल रही है, दो डिफरेंट गुट बने हुए हैं एक तरह से। और कुछ लोग जो कह रहे हैं कि यहां से 30 जून के बाद जुलाई के महीने में केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, डेथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, रिकवरी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, जो आज 58% है वो बिल्कुल डाउन हो जाएगी। क्या ऐसा वास्तव में होगा या नहीं होगा? आइए इसके बारे में हम थोड़ी सी आज चर्चा करते हैं और ज्योतिषीय गणना क्या कहती है उसका एक प्रारूप मैं आपको बताता हूं, एक सच आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं। हम थोड़ा सा पीछे जाने के जाके चीजें कहां से शुरू हुई वहां से शुरू करते हैं थोड़ा सा। 5 नवंबर 2019 डेट आपको सभी को याद होगी क्योंकि मैंने पहले भी ये डेट आप सभी को बताई है। 5 नवंबर 2019 को जब गुरु ने राशि परिवर्तन किया था और गुरु सबसे पहले अपनी धनु राशि में आए थे, तब की क्या स्थिति थी? क्योंकि इसका अंदाजा लगाया जा रहा है कि कोरोना वायरस की शुरुआत जो हुई है वो इस डेट से हुई है। हालांकि इसकी शुरुआत थोड़ा और पहले से हुई है, पर उसमें अभी समय चला जाएगा। हम सिर्फ बात कर रहे हैं गुरु की। जब गुरु 5 नवंबर 2019 को इस राशि में आए थे, धनु राशि में आए थे, तब वहां पर गुरु के साथ साथ केतु ऑलरेडी बैठे हुए थे और गुरु वहां पर मूल नक्षत्र में प्रवेश किया था। नोट करिएगा, गुरु ने जब प्रवेश किया था तो मूल नक्षत्र में प्रवेश किया था और केतु के साथ साथ शनि ने भी वहां पर गोचर कर रखा था। तो गुरु जब वहां पर आए तो शनि और केतु की युति बनी हुई थी। इसी के साथ साथ आप देखिएगा कि जब गुरु ने केतु के नक्षत्र में प्रवेश किया था तब वहां पर राहु अपने ही नक्षत्र आर्द्रा नक्षत्र में थे और इस कारण से आगे जाके जो संयोग बना, जो कि 26 दिसंबर 2020 का संयोग था, 26 दिसंबर 2020 ये वो सूर्य ग्रहण है जिससे कयास लगाए जा रहे थे कि इस सूर्य ग्रहण से सारी घटनाओं का शुरुआत हुआ, आरंभ हुआ, क्योंकि 29 दिसंबर 2020 को चाइना ने केस बाहर किया था कि यहां पर किसी एक नए वायरस की पुष्टि की गई है और उससे डेथ्स हुई है। तो जब वो सूर्य ग्रहण हो रहा था तब चंद्रमा, बुध, गुरु यहां पर अस्त थे। साथ ही साथ शनि 29 तारीख को जब पहला केस डिक्लेयर हुआ तब शनि यहां पर अस्त हो गए।
अब सवाल ये उठ रहा है कि यहां पर जो वापस परिस्थिति बन रही है, क्या ये वही परिस्थिति है या नहीं है? इस सवाल का जवाब हम अभी देने की कोशिश करेंगे। जब हम 5 नवंबर 2019 की बात करते हैं तो सूर्य वहां पर नीच राशि में थे। सूर्य जो थे वो नीच राशि में थे, मंगल जो थे वो शत्रु राशि में थे और गुरु जो था वो मूल नक्षत्र में था। हमें नहीं भूलना चाहिए कि मंगल यहां पर शत्रु राशि में और गुरु यहां पर मूल नक्षत्र में थे। इसी कारण से केतु का प्रभाव गुरु पर काफी ज्यादा हो गया और राहु और केतु ने मिलकर एक बड़े षड्यंत्र की रचना करी, जिसके आज सब, आज हम सभी साक्षी बने हुए हैं। अभी की परिस्थिति अब क्या कहती है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है जानना, क्योंकि ये कहना बहुत आसान है कि जुलाई में केस बढ़ेंगे या गुरु के राशि परिवर्तन के बाद केस बढ़ेंगे, पर इसमें सच्चाई कितनी है वो हम आज जानने का यहां पे प्रयास कर रहे हैं। जब यहां पर गुरु का राशि परिवर्तन होता है उससे पहले क्या हुआ वो जानिए। सूर्य ग्रहण आया और आ, शुक्र का यहां पर मार्गी होना। शुक्र ने यहां पर मार्गी होके छह ग्रहों की जो वक्री होके युति थी उसको पूरा पूरा नष्ट कर दिया, पूरा पूरा समाप्त कर दिया। तो आज की डेट में छह ग्रह वक्री नहीं है, पांच ग्रह वक्री हैं, उसमें से भी एक ग्रह अस्त है। तो ये एक और संयोग हो गया। दूसरी चीज, जब गुरु यहां पर ट्रांजिट करके जा रहे हैं तो यहां पर शनि साथ में नहीं बैठे हुए हैं, शनि अपने घर में बैठे हुए हैं और गुरु और केतु यहां पर अपने घर में बैठे हुए हैं, बुध जो धनु राशि है उसमें। बिल्कुल सामने मिथुन राशि में सूर्य, बुध और राहु की युति बनी हुई है। याद रखिएगा, सूर्य, बुध और राहु। अब बहुत अच्छी चीज क्या है वो मैं आपको बताता हूं, जिस पे गौर करने वाली बात है। गौर करने वाली बात यह है, क्योंकि काफी लोगों का मेरे पास सवाल आया सर कि गुरु का राशि परिवर्तन होगा तो बात तो वही हो गई, केतु के साथ वापस गुरु बैठेंगे तो वापस समस्याएं बढ़ेगी, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा क्यों है यह मैं आपको बताता हूं। शुक्र का मार्गी होना हमें एक अच्छा साइन ऑलरेडी दे चुका है दवाइयों में, मेडिसिन में और इस तरफ एक अच्छा संदेश देने में। जैसे ही शुक्र यहां पर मार्गी हुए थे, यूके की जो एक वैक्सीन बन रही है उसका फाइनल ट्रायल शुरू हो गया था। उसने दो चरण कंप्लीट कर लिए थे और वो अपने फाइनल ट्रायल में यहां पे पहुंच चुकी है, जो कि एक बहुत बड़ा साइन है। पतंजलि ने भी हालांकि कोशिश करी रिकवर एक अच्छी आ, कुछ अच्छा देने की, बट कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स में ले लीजिए या कहीं ना कहीं किसी और रीजन से ले लीजिए, पर वो शुरू होने से पहले ही अटक गया। हालांकि हम पतंजलि के बारे में भी बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ बात करेंगे गुरु के बारे में। अब यहां पर गुरु ने जो राशि परिवर्तन करना है आज शाम को, ये गुरु जो राशि परिवर्तन करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में ये राशि परिवर्तन होने वाला है। मतलब कि गुरु उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में यहां पर रहेंगे। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के स्वामी कौन है? स्वामी है यहां पे सूर्य। और सूर्य कहां बैठे हैं? बिल्कुल सामने बैठे हुए हैं और दृष्टि डाल रहे हैं अपने ही नक्षत्र पे।
दूसरी चीज, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के राशि स्वामी कौन है? तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के राशि स्वामी है गुरु और शनि, और शनि अपने घर में, गुरु अपने घर में। ये एक बहुत ही अच्छा संयोग है दोस्तों। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं होता हो, वैदिक एस्ट्रोलॉजी की कोई भी बुक उठा के आप देख लीजिए या फिर गूगल पे सर्च करके देख लीजिए। अब भी जा सकते हैं, गूगल पे चेक करिएगा क्या लिखना है आपको, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गुरु किस प्रकार से फल देते हैं, या उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के राशि स्वामी कौन है और नक्षत्र स्वामी कौन है। वहां पर आपको पूरी डिटेल पता चल जाएगी कि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में गुरु जब प्रथम चरण में होते हैं, क्योंकि सेकंड, थर्ड और फोर्थ चरण के स्वामी शनि हैं, प्रथम चरण के स्वामी जो हैं वो गुरु हैं, और यही प्रथम चरण हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। यही वो समय रहेगा जहां पर गुरु हमें बल देंगे, गुरु हमें अच्छी विद्या देंगे, और यहां पर कहीं ना कहीं मेडिकल क्षेत्र में, दवाइयों के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में बहुत अच्छी सक्सेस हमें देखने को मिल सकती है। कोई अच्छी न्यूज हमें यहां पर सुनने को जरूर मिल सकती है। इसके पूरे पूरे यहां पर चांसेस दिखाई देते हैं। तो गुरु का ये जो नक्षत्र और ये जो राशि परिवर्तन होगा, ये गोचर पे बहुत अच्छा और बहुत शुभ परिणाम यहां पर देने वाला है। राहु के साथ काफी लोग ये कयास लगा रहे हैं कि राहु के साथ गुरु का जो एक गुरु चांडाल योग जो बनेगा, ये बहुत ही ज्यादा खराब बनेगा। और इसी कारण से एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा है कि तीस जुलाई, 30 जून के बाद एक महामारी बहुत बड़ी फैल जाएगी, सेकेंड वेव आ जाएगी, डेथ रेट बढ़ जाएगी, पीक पर आ जाएगा। एक दो वर्ड दोस्तों मैं एक मिनट लेना चाहूंगा और दो वर्ड के बारे में आपको बिल्कुल समझाना चाहूंगा। पहला, पीक पे आना, दूसरा सेकेंड वेव आना, और तीसरा कम्युनिटी ट्रांसमिशन होना। ये तीन वर्ड जो हैं ये यूट्यूब पे बहुत ज्यादा चल रहे हैं। आप सभी को इन तीन वर्ड के बारे में समझना चाहिए, ना कि इनको सुन के कंफ्यूज होना चाहिए। पहला सेकेंड वेव, भाई मेरे फर्स्ट वेव का अंत कब हुआ कि आप सेकेंड वेव की चर्चा करने लग गए? सबसे पहली चीज, आज चाइना में बिल्कुल कोरोना खत्म हो चुका है, न्यूजीलैंड में बिल्कुल कोरोना खत्म हो चुका है, अब वहां पर कोरोना वापस शुरू होगा तो हम बोलेंगे कि यार second wave of the corona है। हमारे यहां तो अभी तक फर्स्ट वेव चल रही है। दूसरी चीज, कोरोना का पीक पे आना। दिल्ली में कोरोना पीक पे आ गया, मुंबई में कोरोना पीक पे आ गया। जब 5000 केस आ रहे हैं या 3000 केस आ रहे हैं तो लोगों को लग रहा है कि कोरोना पीक पे आ गया। इंडिया की पूरी पूरी पॉपुलेशन, पूरी पूरी जनसंख्या का 51% कोरोना जब तक नहीं होता है तब तक कोरोना किसी भी एंगल से पीक पे नहीं होगा। या फिर उस पर्टिकुलर स्टेट की कैलकुलेशन का, पॉपुलेशन का 51% नहीं होता है तब तक उस स्टेट में कोरोना पीक पे नहीं हो सकता। तो इसीलिए इस पीक वर्ड पे अननेसेसरी का र्यूमर फैलाना आप छोड़ दें। इस पीक वर्ड के कारण अननेसेसरी कंफ्यूज होना आप छोड़ दें। कम्युनिटी ट्रांसमिशन भी नहीं हुआ है, गवर्नमेंट ने बार बार बोला है कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हुआ है, नहीं हुआ है, नहीं हुआ है।
तो दोस्तों यहां पर ये जो गुरु का राशि परिवर्तन होगा ये 91 डेज के लिए होगा। 91 डेज मतलब कि आने वाले 3 महीने, और इन आने वाले 3 महीनों में भी 13 सितंबर को गुरु यहां पर वक्री से मार्गी हो जाएंगे, इसीलिए समस्याएं काफी हद तक पहले ही खत्म हो चुकी होगी। अब सोचने वाली बात यह कि गुरु चांडाल योग क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि राहु है 4 डिग्री पर, गुरु है 29 डिग्री पर, और जैसे ही स्लोली स्लोली मूवमेंट के साथ गुरु जब यहां पर पहुंचेंगे 25 डिग्री पर, 26 डिग्री के अंदर अंदर, तब देखिएगा कि गुरु अपना फल कैसे अच्छा देना शुरू कर देते हैं। तो इसीलिए दोस्तों आप सभी गुरु के राशि परिवर्तन से बिल्कुल भी ना डरें कि गुरु यहां पर किसी का अहित करने वाले हैं, किसी का खराब करने वाले हैं। मेरी आप सभी से विनती है कि इस तरह की र्यूमर्स को और इस तरह के वीडियोस को फैलाने से बचें। अच्छे वीडियो को पहले समझने की कोशिश करें और उसके बाद उसको फैलाने की कोशिश करें, ताकि आप सभी का सहयोग रहेगा तो ये जो र्यूमर्स फैल रहे हैं ये नहीं फैलेंगे। यहां पर गुरु का जो गोचर हो रहा है ये किसी भी एंगल से खराब गोचर नहीं है। ये जो गुरु का गोचर है ये अच्छा गोचर है, और बहुत जल्द मैं आपको बताऊंगा कुछ अगले वीडियो में कि किस तरह से ये जो गुरु का गोचर है ये आपकी राशि पर क्या प्रभाव देने वाला है। ये भी वीडियो आप आज ही देख लेंगे दिन के एपिसोड में। साथ ही साथ आने वाले एक दो दिनों में मैं आपको कुछ और अच्छी डेट्स बताने वाला हूं जो कि कोरोना को खत्म करने में और इस बार इन्फेक्शन रेट को 100% कम करने में सहायक रहेगी। उसके ऊपर मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं और बहुत जल्द आपको ये भी डेट्स मैं बताने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मेरा बताना सिर्फ इतना सा था कि गुरु का ये जो राशि परिवर्तन आज शाम को होने वाला है ये अच्छा होने वाला है, खराब नहीं होने वाला है। इसका स्टार्टिंग में रिजल्ट थोड़ा सा स्लो रहेगा, घबराइएगा मत। स्टार्टिंग में रिजल्ट स्लो रहेगा क्योंकि डिग्री वाइज 29 डिग्री है और 26 डिग्री तक आने में थोड़ा सा समय लगेगा। कब पहुंचेंगे 26 डिग्री तक ये भी मैं आपको आने वाले वीडियो में जरूर बताऊंगा। तो दोस्तों अभी के लिए इजाजत दीजिए, वीडियो को प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएं। कोरोना फैल रहा है, नेगेटिविटी फैल रही है, प्लीज इस वीडियो को थोड़ा सा फैला दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मुझसे कुछ पर्सनली कंसल्ट करना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मुझसे बता दीजिएगा, मुझसे कॉल कर सकते हैं, मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, मुझे यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।